All of you and welcome back to my online classes. I am Doctor ASHOK YADAV. Krishna Magnet Mind में आप सभी का हार्दिक अभिनंदन एवं स्वागत है। हम लोग बात कर रहे हैं द प्रिंसिपल्स ऑफ inheritance के अंतर्गत Mendel's law of inheritance के विषय में। प्रीवियस वीडियो सेगमेंट्स में हम लोगों ने लॉ ऑफ डोमिनेंस के विषय में बहुत अच्छे से जान लिया था, जिसको हम लो-, हम लोगों ने मोनोहाइब्रिड क्रॉस के अंतर्गत समझा था, जिसमें हम लोगों ने ये जाना था कि अगर pure line varieties of dominant plant का pure line varieties of recessive plant के बीच में हम जब क्रॉस कराते हैं तो उसमें हम लोगों ने ये देखा था कि एफ वन जनरेशन में केवल प्रभावी ट्रेट्स ही एक्सप्रेस होता है और अप्रभावी ट्रेट जो होता है वो रेसिव जो ट्रेट्स होता है वो सप्रेस हो जाता है। तो ऐसा ट्रेट्स जो प्रभावी होता है, जो दिखाई देता है, जो एक्सप्रेस होता है, उसको हम डोमिनेंस कहते हैं, और जो छिप जाता है, सप्रेस हो जाता है, मास्क्ड हो जाता है, उसको हम लोगों ने रेसेसिव कहा था। तो इस लो-, इस लॉ के आधार पर, अर्थात मेंडल्स मोनोहाइब्रिड क्रॉस के आधार पर हम लोगों ने first law, law of dominance को देख लिया था। आज आइए इस वीडियो सेगमेंट से हम लोग डिस्कस करेंगे लॉ ऑफ segregation, जो मेंडल्स का सेकेंड लॉ के रूप में जाना जाता है। तो देखिए, बात करते हैं लॉ ऑफ segregation क्या है। Mendel's law of segregation states that, इसका क्या मोटो है, ये क्या बताता है law of segregation. During the formation of gamete each gene separates from each other so that each gamete carries only one allele of each gene. बहुत अच्छा चीज़ बताया गया है इसमें कि ड्यूरिंग गैमीट फॉर्म, अर्थात गैमीट फॉर्मेशन के समय प्रत्येक जीन में से जो प्रत्येक जीन की जो एलील होते हैं वो क्या होते हैं, सेग्रीगेट आउट हो जाते हैं, अर्थात पृथक हो जाते हैं। इसीलिए इसका नाम है स्वतंत्र अपव्यू, सॉरी, इसका नाम है पृथक्करण का नियम। क्या कहते हैं इसको? लॉ ऑफ segregation या पृथक्करण का नियम, या इसी को कहते हैं law of purity of gamete, है ना। तो युग्मक के शुद्ध, शुद्धता का सिद्धांत भी इसी कहते हैं, नियम कहते हैं इसको। तो इसमें क्या बताया गया है, इस लॉ को अगर हम लोग देखें तो during the formation of gamete each genes separate from each, uh, other so that each gametes carries only one alleles for each genes. इसमें यह बताया गया है गैमीट फॉर्मेशन के समय, आप लोग जान रहे होंगे गैमीट किसे कहते हैं, जैसे कि आप मेल और फीमेल जानते होंगे तो मेल गैमीट को क्या कहते हैं, स्पर्म, और फीमेल गैमीट, गैमीट क्या कहते हैं, ओवा। किसी प्रकार से प्लांट हो चाहे एनिमल्स हो, सब में गैमीट फॉर्मेशन होता है। तो गैमीट फॉर्मेशन के समय प्रत्येक जीन के जो अलील होते हैं वो क्या होते हैं, सेग्रीगेट हो जाते हैं, पृथक हो जाते हैं। सो इसलिए प्रत्येक गैमीट में केवल एक ही एलील क्या होते हैं, शेयरिंग करते हैं। That each gametes carries only one allele of each genes. प्रत्येक जीन में से केवल एक ही एलील क्या होते हैं, गैमीट के साथ, अर्थात जो गैमीट बनता है उसके साथ कैरी करते हैं, है ना। तो एक बार फिर से समझिए कि इसमें बताया गया है कि during gamete formation, gamete formation के समय प्रत्येक जीन में से जो अलील होते हैं वो सेग्रीगेट हो जाते हैं, पृथक हो जाते हैं। इस प्रकार से ये कहा जा सकता है कि गैमीट में केवल प्रत्येक जीन में से केवल एक ही अलील कैरी करता है।
Law of segregation is the second law of inheritance. Law of segregation Mendel's का सेकेंड लॉ कहलाता है। This, uh, this law explains that the pair of alleles segregate from each other during the meiosis, that is the cell division, gamete formation. इस, इस लॉ में ये एक्सप्लेन किया गया, ये बताया गया है कि ड्यूरिंग गैमीट फॉर्मेशन या सेल डिवीजन के समय, मियोसिस के समय प्रत्येक जीन में से जो एलील पेयर होते हैं वो क्या होते हैं, सेग्रीगेट आउट हो जाते हैं। क्या हो जाते हैं, सेग्रीगेट। क्योंकि एक जीन, अगर जीन आप देखेंगे तो वह अलील पेयर होता है जिसको हम ट्रेट्स कहते हैं। जैसे मैंने बताया था कि अगर टाल कैरेक्टर को हमें शो करना है, लंबे पौधे को शो करना है, तो इसमें हम कैपिटल टी कैपिटल टी लिखते हैं। ड्वार्फ को शो करना है तो स्मॉल टी स्मॉल टी कहते हैं। इस प्रकार से जो कैपिटल टी कैपिटल टी है ये दो अलील हैं, स्मॉल टी स्मॉल टी है वो दो अलील हैं। अर्थात एक कैरेक्टर को शो करने के लिए, एक ट्रेट को शो करने के लिए दो अलील होते हैं। इसी को हम जीन के फॉर्म में समझ सकते हैं कि इसमें ये बताया गया है कि गैमीट फॉर्मेशन के समय जिस समय सेल डिवीजन होता रहता है तो मियोसिस के समय, मियोसिस के दौरान क्या होता है कि जो अलील पेयर होते हैं वो सेग्रीगेट आउट हो जाते हैं, so that only one allele will be present in each gametes. इस प्रकार से यह कहा जा सकता है कि प्रत्येक गैमीट में केवल एक ही अलील क्या होते हैं, प्रेजेंट होते हैं। In the monohybrid cross, both the allele are expressed in the F2 generation. अब मोनोहाइब्रिड क्रॉस में यह दिखाया गया है कि दोनों एलील अपने प्रभाव को कहाँ दिखाएंगे, एफ टू जनरेशन में इंडिपेंडेंटली दिखाते हैं। अर्थात वो क्या करते हैं, ब्लेंडिंग नहीं करते, वो अपना कैरेक्टर एफ टू जनरेशन में दिखाते हैं। अर्थात चाहे वो डोमिनेंट कैरेक्टर होगा चाहे वो रिसेसिव कैरेक्टर होगा, ये दोनों आपस में ब्लेंडिंग नहीं करते हैं। ये अपने कैरेक्टर्स को, अपने लक्षण को कहाँ शो करते हैं, एफ टू जनरेशन में दिखाते हैं, विदाउट एनी ब्लेंडिंग, बिना किसी ब्लेंडिंग के। अर्थात ये आपस में मिक्सअप नहीं होंगे, ब्लेंडिंग नहीं करेंगे। दोनों, चाहे वो प्रभावी हो चाहे वो अप्रभावी हो, दोनों एलील एफ टू जनरेशन में अपने अपने प्रभाव को स्वतंत्र रूप से दिखाएंगे। The law of segregation is based on the fact that each gene contains only one gene. ये लॉ ऑफ segregation ये बताता है, इस आधा, इस, इस फैक्ट पर, इस तथ्य पर आधारित है कि प्रत्येक गैमीट में केवल एक ही अलील होता है। अर्थात each gamete carries only one alleles in the allele pair. एक अलील पेयर में से प्रत्येक गैमीट केवल एक ही अलील कैरी करता है। यही ये लॉ बताता है, लॉ ऑफ segregation. जैसा कि इस फिगर के माध्यम से आप समझिए, इसमें यही बताया गया है कि ये देखिए, मैंने बताया था कि ये लॉ ऑफ डोमिनेंस और लॉ ऑफ segregation दोनों मोनोहाइब्रिड क्रॉस पर डिपेंडेंट हैं, है ना। तो इस लॉस के अंतर्गत ये बताया गया है कि ये pure line varieties of tall plant और pure line varieties of dwarf plant दोनों के बीच में जब हम क्रॉस कराते हैं तो इसमें हम देखते हैं कि दोनों, देखिए गैमीट सेग्रीगेट आउट हो गए। क्या हो गए, अर्थात यहाँ कैपिटल टी में कैपिटल टी में एक टी यहाँ हो गया, स्मॉल टी ये हो गया। अर्थात इसको जब हम अलग करेंगे तो ये दोनों क्या हो जाएंगे, कैपिटल टी हो जाएगा, capital T segregate, small T small T में अलग करेंगे तो ये भी हो जाएगा स्मॉल टी स्मॉल टी, इस प्रकार से, और हम एक को लेंगे तो इस प्रकार से ये सेग्रीगेट हो गया है। तो ये देखिए गैमिट अलग हो गए हैं। और यहाँ जब एफ वन जनरेशन में जो बना है कैपिटल टी स्मॉल टी, है ना, फिर जब हम इसका सेल्फिंग करा देते हैं तो आप देखिए कि एफ टू जनरेशन में ये वाला कैरेक्टर जो मास्क्ड हुआ था एफ वन जनरेशन में स्मॉल टी टी अपना प्रभाव नहीं दिखा पाया, कैपिटल टी ये डोमिनेंट है, अर्थात यहाँ जो अगर हम फिनोटाइप देखेंगे तो ये हाइब्रिड टॉल है। ये क्या है? ये पौधा टॉल है, अर्थात यहाँ ड्वार्फ वाला कैरेक्टर नहीं दिखाई दिया। इसको हम लॉ ऑफ डोमिनेंस कहते हैं। इसको हम क्या कहेंगे? इसको हम लॉ ऑफ डोमिनेंस कहेंगे। लेकिन एफ टू जनरेशन जब हम सेल्फिंग करा देते हैं तो ये स्मॉल टी वाला लक्षण भी एफ टू जनरेशन यहाँ एक्सप्रेस हुआ दिखाई दिया। तो वही इसमें कहा गया है, लॉ ऑफ segregation ये बताया गया है कि दोनों एलील अपने अपने प्रभाव को किस में दिखाते हैं, एफ टू जनरेशन में स्वतंत्र रूप से दिखाएंगे। तो यहाँ देखिए, जब यहाँ हम लोगों ने क्या करा दिया, ये देखिए, जब यहाँ हम लोगों ने इसका सेल्फिंग करा दिया तो सेल्फिंग कराने के बाद हमने ये देखा कि एक पौधा ऐसा है जो होमोजाइगस टॉल है, दो पौधे ऐसे हैं जो हेट्रोजाइगस टॉल हैं, और एक पौधा ऐसा है जो होमोजाइगस ड्वार्फ है। इस प्रकार से अगर हम फिनोटाइपिकली टॉल के रूप में हम देखें तो टॉल के रूप में कितने पौधे हैं, तीन पौधे हैं, एक दो और तीन, ये तीन है। और ड्वार्फ के रूप में अगर हम देखेंगे तो एक पौधा यहाँ ड्वार्फ है, ये क्या है, ये ड्वार्फ है, तो एक प्लांट यहाँ dwarf three is to one phenotypically. अगर फिनोटिपिकली रेशियो हम देखेंगे तो थ्री इंस टू वन। अगर हम जीनोटाइप के रूप में देखेंगे जिसमें जीन एक एक अलग अलग होना चाहिए एलील्स के आधार पर, तो यहाँ हम देखेंगे तो यहाँ जो इसका रेशियो आता है, यहाँ आप देखिए कि एक प्लांट ऐसा है जो होमोजाइगस टाल है, दो प्लांट ऐसे हैं जो हेट्रोजाइगस टाल हैं, एक प्लांट ऐसा है जो होमोजाइगस ड्वार्फ है। तो इस प्रकार से जीनोटाइप रेशियो अगर हम देखेंगे तो one is to two is to one देखेंगे, और फिनोटिपिकली रेशियो अगर हम देखेंगे तो थ्री इंस टू वन देखेंगे। इस प्रकार का रेशियो दिखाई देता है। तो यहाँ तक हम लोगों ने ये दे, दे, देखा एफ वन जनरेशन तक, एफ वन जनरेशन तक यहाँ तक हम लोगों ने देखा कि ये लॉ ऑफ डोमिनेंस को शो कर रहा है, और एफ टू जनरेशन में जब हम लोगों ने देखा तो लॉ ऑफ segregation को शो कर रहा है। तो मोनो हाइब्रिड क्रॉस के आधार पर मेंडल के दो लॉ स्टेट करते हैं, दो लॉज स्टेट करते हैं, पहला लॉ ऑफ डोमिनेंस और दूसरा है लॉ ऑफ segregation. तो लॉ ऑफ segregation को हम लोगों ने बहुत अच्छे से यहाँ देख लिया, इनके डेफिनेशन को बहुत अच्छे से जान लिया। एक बार हम समराइज करते हैं फिर से कि लॉ ऑफ segregation ये बताता है कि गैमीट फॉर्मेशन के समय ड्यूरिंग सेल डिवीजन प्रत्येक जीन में से अलील पेयर क्या होते हैं, सेग्रीगेट आउट हो जाते हैं, पृथक हो जाते हैं, और ये दोनों जो एलील्स पृथक हुए हैं वो आपस में ब्लेंडिंग नहीं करते हैं। मौका पाने पर जिनका हम सेल्फिंग करा देते हैं तो एफ टू जनरेशन में अपने अपने प्रभाव को पूर्ण रूप से दिखाते हैं, एक्सप्रेस होते हैं, दिखाई देते हैं। इसी लॉ पर, इसी फैक्ट पर, इसी तथ्य पर ये लॉ ऑफ segregation डिपेंडेंट करता है, निर्धारित होता है, बेस्ड होता है। आइए थोड़ा सा हम आगे डिस्कस करते हैं। Law, this law is based on the four basic concept. ये लॉ जो है ये चार बेसिक कॉन्सेप्ट पर, चार बेसिक सिद्धांतों पर आधारित है। पहला ये बता रहा है the gene, a gene exist in more than one form of the allele. Gene जो होता है एक या एक से अधिक, अधिक एलीलिक फॉर्म में, अ, दिखाई देता है। जो जीन होता है बच्चों वो एक या एक से अधिक एलीलिक फॉर्म में दिखाई देता है, है ना।
मतलब जीन के कितने फॉर्म हैं, एक या एक से अधिक एलेलिक फॉर्म दिखाई देते हैं, पहला सिद्धांत ये बताता है। दूसरा सिद्धांत के रूप में अगर हम देखें तो इसमें कह रहा है when gametes are produced by meiosis the allele pairs separates leaving each gametes with a single alleles. ये कहा जा रहा है कि मियोसिस के समय जब गैमीट फॉर्मेशन हो रहा है तो उस समय एलील पेयर्स जो होते हैं वो सेपरेट हो जाते हैं और गैमीट में केवल एक ही अलील, एक एलील के जोड़े में से, एक अलील पेयर में से एक सिंगल अलील ही गैमीट में क्या करता है, शेयरिंग करता है, पार्टिसिपेट करता है, प्रेजेंट होता है। अगला है each organism inherit two alleles for each traits. कह रहा है प्रत्येक ऑर्गेनिज्म में अगर एक ट्रेट को दिखाना है, एक ट्रेट को एक्सप्रेस करना है तो वहाँ दो एलील होते हैं। जैसे कि मैंने बताया कि अगर हम लंबा पौधा कहें टाल, तो टाल के लिए यहाँ देखिए दो एलील है, कैपिटल टी कैपिटल टी, अर्थात इस लंबे को एक्सप्रेस करने के लिए दो अलील यहाँ क्या होंगे, पार्टिसिपेट करेंगे। तो प्रत्येक ऑर्गेनिज्म में एक ट्रेट को प्रदर्शित करने के लिए दो एलील होते हैं। ऐसे अगर हम ड्वार्फ की बात करें तो स्मॉल टी स्मॉल टी ये दो एलील हैं, ये क्या है, ड्वार्फ है। तो ड्वार्फ को एक्सप्रेस करने के लिए हमको दो एलील की ज़रूरत पड़ती है। वही कह रहा है each organism inherits two alleles for each trait. प्रत्येक ट्रेट्स के लिए दो एलील की आवश्यकता होती है अगर किसी ऑर्गेनिज्म में वो लक्षण इनहेरिट हो रहा है, वंशागति हो रहा है। अगला है the two alleles of a pair are different, अर्थात एक अलील पेयर, अर्थात जो अलील पेयर होता है वो क्या होते हैं, डिफरेंट होते हैं। जैसे फॉर एग्जांपल अगर हम ये कहें that is one is dominant and one is recessive. जैसा कि इसमें हम अगर कहें तो अगर एलील पेयर को इस रूप में एक्सप्रेस करना है, हम इसको कहें कि हेटेरोजाइगस टॉल है या इसको हाइब्रिड कहेंगे, तो देखिए एक एलील क्या है, डोमिनेंट है और दूसरा क्या है, रेसेसिव है। तो इस प्रकार कह रहा है कि the two alleles of a pair are different, अर्थात एक एलील पेयर में से ये डिफरेंट भी हो सकते हैं, अर्थात एक डोमिनेंट एक रेसेसिव हो सकता है। तो अर्थात हम ये कहें तो एक ट्रेट्स के यहाँ देखिए तीन प्रकार के ट्रेट्स, एक लक्षण के तीन ट्रेट्स दिख रहे हैं, capital T T, small T T, capital T small T, है ना। अर्थात एलील पेयर को हम तीन फॉर्म में यहाँ देख पा रहे हैं, है ना। तो इस आधार पर हम लोगों ने लॉ ऑफ segregation को भी बहुत अच्छे से जान लिया है। हम लोगों ने मेंडल्स के first law, law of dominance, law of segregation को मोनोहाइब्रिड क्रॉस से क्या करते हैं, अर्थात मोनो, मोनोहाइब्रिड क्रॉस के आधार पर हम लोगों ने बहुत अच्छे से रिजेंबल करके देखा है। अगले वीडियो में हम लोग बात करेंगे डाई हाइब्रिड क्रॉस को लेते हुए लॉ ऑफ इंडिपेंडेंट असॉर्टमेंट को बहुत अच्छे से समझेंगे।